आइए जानें रेगिस्तान में इतनी रेत कहाँ से आती है। रेगिस्तान में दिन में बहुत ही गर्मी और रात होते होते बहुत ठंडा पड़ने लगता है। अगर कोई चीज़ गर्म होने के बाद एकदम ठंडा हो जाए तो वह टूटना शुरू हो जाता है और वह छोटे-छोटे कणों में बढ़ जाता है और रेत में बन जाता है। और इसका दूसरा पहलू यह है कि अगर कभी रेगिस्तान में तेज़ बारिश होती है तो बड़ी चट्टानें भी छोटी-छोटी कणों में टूट जाती है और फिर जब तेज़ हवाएँ चलती हैं तो यह पत्थर एक दूसरे से टकरा कर बहुत तेज़ी से घर्षण के कारण रेत में परिवर्तित हो जाती हैं। Thank you.